किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि राहें जहां तक जाएंगी राहगीर वहां तक जाएगा, तुम दरिया से क्या पूछ रहे कि नीर कहाँ तक जाएगा। अरे खींच धनुष की डोर निशाना साधु अपनी मंजिल, बाकी बाद में दे तीर कहाँ तक जाएगा। मेरे प्यारे साथियों, मैं सुखवीर सिंह अपने सभी साथियों का इस कंपटीशन Community परिवार के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी साथी सही होंगे और अपनी अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं। मेरे प्यारे साथियों, हम जो बात कर रहे हैं संग्राम सीरीज के भारतीय इतिहास के लेक्चर नंबर 4 की बात करेंगे, जिसमें हम मध्यकालीन इतिहास के कुछ प्रश्नों की चर्चा कर रहे हैं और जिसमें हम 8 नंबर के प्रश्नों डिजाइन करने की कोशिश करेंगे बेहतरीन तरीके से, कैसे हम 8 नंबर के प्रश्न को बेहतरीन प्रारूप के साथ एकदम अच्छा लिख सकते हैं और अच्छे नंबर हम प्राप्त कर सकते हैं। तो हमने कुछ प्रश्नों की यहाँ पर बात की है जिनको हम क्या करेंगे यहाँ पर डिजाइन करने करेंगे। तो चलिए साथियों, देखते हैं उन प्रश्नों को। सबसे पहला प्रश्न यही है कि सूफियों का कंट्रीब्यूशन के कारकों की चर्चा करो। कि सूफी जो आंदोलन हुआ, जब हमने कल आपसे बात की थी, हमने बताया था आपको कि मध्यकालीन इतिहास में 2 नंबर, 4 नंबर और 8 नंबर के प्रश्न, और कल हमने 2 नंबर, 4 नंबर और एक 8 नंबर के प्रश्न की चर्चा की थी और आज हम 8 नंबर के प्रश्न की चर्चा करेंगे, ठीक है ना। तो पहला प्रश्न हमारा कौन सा है? सूफियों के योगदान के क्या कारक रहे, इनके कारण क्या है, सूफियों के कौन से वो योगदान था, उन कारणों की हम क्या करेंगे, वो कौन कौन सा कंट्रीब्यूशन था, उन कंट्रीब्यूशन की हम क्या करेंगे, चर्चा करेंगे। वो कारक, वो कौन कौन से कारक हैं जो कारक निकल के आए सूफी के योगदान के बाद। तो अगर हम आपको यहाँ पर बताएं, जब जब समाज में, समाज है ना, भारतीय समाज चाहे विश्व का कोई भी समाज हो, जब समाज में यहाँ पर गलत अवधारणाएं आती हैं, गलत परंपराएं आती हैं, इस समाज में किसी भी कालखंड का समाज हो, किसी भी समाज में जब गलत अवधारणाएं आती हैं, यहाँ पर गलत परंपराएं, चाहे वो मान्यताएं हों, जब समाज में प्रवेश कर जाती हैं तो कुछ अपने समाज के अंदर के लोग सुधार करने के लिए निकलते हैं। तो ऐसे ही कुछ समाज सुधार हुए थे, ऐसे ही कुछ रिफॉर्म हुए थे मध्यकालीन भारत में। कहाँ पर? मध्यकालीन भारत में कुछ सुधार हुए थे, चाहे वो मुस्लिम संप्रदाय के अधीन हो, चाहे वो मुस्लिम में हो और चाहे वो हिंदू परंपरा में हो। हिंदू परंपरा में जो सुधार हुए उन्हें भक्ति आंदोलन के नाम से जाना गया भक्ति मूवमेंट, भक्ति आंदोलन के नाम से जाना गया। और जो मुस्लिम के अधीन जो सुधार हुए उन्हें हमने सूफी आंदोलन कहा, सूफी मूवमेंट कहा। तो ये सूफी मूवमेंट जो थे इस्लाम की उदारवादी व्याख्याओं को ये महत्व देते हैं। इस्लाम के अंदर जो उदार जो मान्यताएं थी, कट्टरता का ये विरोध करते हैं, ठीक है ना। तो इसी यहीं से प्रश्न पूछा है कि सूफियों के योगदान की चर्चा कीजिए। प्रश्न हमारा क्या है, सूफियों का क्या कंट्रीब्यूशन था, सूफियों का योगदान। और आपको मैं बता दूं यहाँ पर, जब यहाँ पर ये सूफी आए भारत में तो सबसे पहले आप देखोगे चिश्ती संप्रदाय। सबसे उदार संप्रदाय कौन सा था? चिश्ती संप्रदाय, चिश्ती संप्रदाय। और चिश्ती संप्रदाय की अगर हम बात करते हैं, चाहे हम सोहरावर्दी, सोहरावर्दी, चाहे नक्शबंदी, चाहे कादरी, ऐसे बहुत ढेर सारे यहाँ पर क्या है संप्रदाय देखने को मिलते हैं, सूफी संप्रदाय। लेकिन सबसे ज़्यादा फेमस हुआ था चिश्ती संप्रदाय। हम उनकी सबकी बात नहीं करें, हम एक टॉपिक के ओवरऑल व्यू को बताते हुए हम ये बताएंगे कि आप यहाँ ये देखेंगे कि यहाँ सूफी आंदोलनों के क्या प्रभाव पड़े, जो सूफी संत हुए उन संतों ने यहाँ पर क्या कंट्रीब्यूशन, ठीक है। तो हम इनके योगदान की बात करेंगे, कुछ पॉइंटों की बात करेंगे। वो पॉइंट कौन से होने चाहिए योगदान के बारे में। तो पहला पॉइंट ये है कि इन्होंने अनेक तरह से कंट्रीब्यूशन दिया, समाज के अनेक पहलुओं को इन्होंने क्या किया, जनता के सामने रखा, अनेक नए सुधारात्मक इन्होंने कार्य किए, अनेक नए नगरों का निर्माण किया। तो हम इनको क्या करेंगे, एक क्रम बाई क्रम से यहाँ पर सिस्टमेटिक ढंग से बताएंगे। दरअसल जो भारत है, भारत में जब यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर हिंदू बहुल्य लोग हैं, हिंदू संप्रदाय यहाँ पर ज़्यादा है, सनातनी परंपरा ज़्यादा है। और इस्लाम यहाँ पर कहाँ से आ रहा है? इस्लाम आया यहाँ पर बाहर से आया। और मोहम्मद गौरी के साथ ही ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती साहब आए, उन्होंने अजमेर को अपना केंद्र बनाया था। तो जब भारत में इस्लाम बाहर से आ रहा है और यहाँ पर बस रहे हैं, तो जब यहाँ पर ये अपने विचारों को, अपने उदारवादी विचारों को यहाँ पर रखेंगे, तो इससे भारत में गंगा जमुनी तहजीब का एक नई तहजीब जो आएगी उसका विकास होगा। तो इनका पहला प्रभाव क्या पड़ा, पहला पहला योगदान इनका क्या है कि इनका योगदान ये है कि भारत में भारत में गंगा जमुनी तहजीब, गंगा जमुनी तहजीब, गंगा जमुनी तहजीब का मतलब क्या होता है? गंगा का मतलब हिंद, हिंद और जमुनी का मतलब है इस्लामी परंपरा, इस्लामी तहजीब। हिंद इस्लाम एक नए कल्चर, एक नई संस्कृति का यहाँ पर क्या हुआ, उदय हुआ। हिंद इस्लाम संस्कृति का यहाँ पर क्या होता है, एक नई हिंद इस्लाम संस्कृति का यहाँ पर उदय होता है, पहला पॉइंट। और दूसरा पॉइंट क्या लिखोगे, दरअसल ये जो सूफी आंदोलन थे वो क्या थे, समाज सुधारक आंदोलन थे। और समाज सुधार किसके अंदर इन्होंने किए, इन्होंने इस्लाम के अंदर समाज सुधार करने का प्रयास किया। तो आप क्या बताओगे, इन्होंने समाज में व्याप्त कुरीतियों को इन्होंने दूर करने का प्रयास किया। इन्होंने समाज की जो मुस्लिम समुदाय जो था, इस्लामिक जो समुदाय था, अब क्या लिखेंगे, इन्होंने मुस्लिम समुदाय के समुदाय के व्याप्त बुराइयों, व्याप्त बुराइयों, कुरीतियों, व्याप्त बुराइयों, व्याप्त कुरीतियों एवं उसकी जो कट्टरता थी, इस कट्टरता का इन्होंने क्या किया, विरोध किया, का विरोध किया, विरोध विरोध किया था। और इस्लाम की इन्होंने उदार व्याख्या सामने रखी, ये इनकी देन है। इन्होंने कहा कि जो शरीयत है, शरीयत की इन्होंने, जो शरीयत होता है इस्लामी कानून जिसमें कुरान, हदीस, कियास, तो शरीयत की इन्होंने क्या की, उदार व्याख्या। दरअसल दिल्ली सल्तनत आते आते यहाँ पर इस्लाम में बहुत ढेर सारी कट्टरता आ गई, बहुत ढेर सारी नस्लवाद की चीज़ें यहाँ पर आ गई। तो इन चीज़ों का इन्होंने क्या किया कि हमारे जो पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब थे, उन्होंने ऐसे किसी इस्लाम की कल्पना नहीं की थी। उन्होंने एक सादगी वाले इस्लाम की बात की थी, एक सिंपल प्रकार के इस्लाम की बात की थी। लेकिन हमारा इस्लाम जो वर्तमान में है, उस टाइम की जो कहते हैं दिल्ली सल्तनत का जो इस्लाम था वो वैसा नहीं था। इसमें बहुत ढेर सारी कुरीतियाँ आ गई, चाहे महिलाओं के संबंध में, चाहे संपत्ति की अवधारणा, चाहे डिस्क्रिमिनेशन हो, चाहे उसकी जो उदारवादी व्याख्या वो पूरी तरह से गायब थी। तो इन्होंने क्या किया, शरीयत की उदार व्याख्या करने पर जोर दिया, ये इनका योगदान था। और समाज में जो व्याप्त कुरीतियां थी उन सभी कुरीतियों का इन्होंने क्या किया था, विरोध किया था। और इसके बाद इन्होंने क्या किया, नई नई परंपराओं को ईजाद किया। दरअसल जो सूफी लोग जो थे, इनकी कुछ मान्यताएं थी, कुछ मान्यताएं थी इनकी, जैसे अब ये ध्यान साधना करेंगे तो इन्होंने क्या किया, अनहलक परंपराएं जो थी जैसे योग, इन्होंने योग को भी क्या किया, योग को इन्होंने बढ़ावा दिया, इन्होंने योग को बढ़ावा दिया। ये भी इनका क्या है, कंट्रीब्यूशन है, योगदान है। योगदान के जो कारक हैं वो सब सारे कारक यही कि योगदान, इन्होंने योग को बढ़ावा दिया इन्होंने। उसके बाद इन्होंने, आप देखते हो अमीर खुसरो जैसे, अमीर खुसरो जैसे महान सूफी संत हुए, जो एक इतिहासकार, कवि, और एक लेखक थे। ऐसे अमीर खुसरो ने भी एक भाषा का विकास किया। तो सूफियों ने किसको? भाषा एवं साहित्य को बढ़ावा दिया। इन्होंने किसको बढ़ावा दिया? भाषा एवं साहित्य को बढ़ावा दिया। भाषा एवं साहित्य को बढ़ावा, भाषा एवं साहित्य को इन्होंने बढ़ावा दिया। भाषा एवं साहित्य को इन्होंने बढ़ावा दिया। जैसे अमीर खुसरो ने खुजाइन अल फतू, नूह सुपर, आसिका, तो इन्होंने बहुत ढेर सारी क्या लिखी थी? बहुत ढेर सारी इन्होंने पुस्तकें, जैसे नूह सिपर, आसिका, आसिका, खजाइन अल फतू, खजाइन फतू, फतू। इससे क्या हुआ? इन्होंने साहित्य को बढ़ावा दिया। और इसके बाद क्या कंट्रीब्यूशन हुआ? इन्होंने भाषा को बढ़ावा दिया। साहित्य रहा ये और भाषा क्या है? इन्होंने खड़ी बोली तभी, कौन सी बोली? खड़ी बोली। इन्होंने खड़ी बोली हिंदवी, हिंदवी को यहाँ पर क्या दिया? बढ़ावा दिया। खड़ी बोली जिसे बोलते हैं, हिंदवी को इन्होंने बढ़ावा दिया। और इसके साथ यहाँ पर भारत में उर्दू का विकास हुआ। किसका? उर्दू भाषा का। यहाँ पर, यहाँ पर उर्दू का क्या हुआ? उर्दू का एक नई भाषा का यहाँ पर विकास देखने को मिलता है। आप क्या देखोगे यहाँ पर? यहाँ पर अगर इनके योगदान की अगर आप बात करेंगे तो सबसे पहले इन्होंने गंगा जमुना तहजीब को बढ़ावा दिया, पहला पॉइंट। दूसरा, मुस्लिम समुदायों के भीतर व्याप्त बुराइयों का इन्होंने क्या किया? विरोध किया, उसकी कट्टरता को कम करने की बात की और इसका समाज पर एक पॉजिटिव प्रभाव पड़ा। इसके बाद यहाँ पर देखोगे इन्होंने शरीयत की उदार व्याख्या की, उसी में लिखोगे। फिर इन्होंने योग को बढ़ावा दिया, जैसे निजामुद्दीन औलिया जैसे सूफी संत थे, ठीक है ना, इन्होंने योग को बढ़ावा दिया। इनके से मीर खुसरो, इन्होंने भाषा एवं साहित्य को बढ़ावा दिया, ठीक है ना। इसी समय खड़ी बोली हिंदवी का विकास हो रहा है और इसके साथ इन्होंने अनेक ग्रंथ पर आसिका, खज़ाइन फतू, ठीक है ना, इनका यहाँ पर विकास हो रहा है। इसी के साथ इन लोगों ने और किसका बढ़ावा दिया, यहाँ पर एक नई भाषा उर्दू का भी, हिंदवी और उर्दू का यहाँ पर विकास हो रहा है। इसके अलावा इन्होंने किसको बढ़ावा दिया? नगरीकरण को बढ़ावा दिया। सिस्टमेटिक, मैंने कहा क्या, प्रश्न क्या है कि सूफी का योगदान की चर्चा करना है, वो योगदान में कौन-कौन से कारक निकल के आते हैं उनकी चर्चा करना है। तो नगरीकरण को इन्होंने, अर्बनाइजेशन, नगरीकरण को इन्होंने को इन्होंने क्या किया, बढ़ावा दिया। नगरीकरण को इन्होंने बढ़ावा दिया। अब जैसे एक एग्जाम्पल अगर मैं आपसे कहूं, जैसे अजमेर में, अजमेर शरीफ जो है, अजमेर शरीफ, अब अजमेर शरीफ में क्या देखने को मिलता है आपको? अजमेर जो है उसे अपना किसने केंद्र बनाया था?
ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती साहब ने। तो जो चिश्ती हैं, चिश्ती साहब थे, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती साहब ने इसे अपना केंद्र बनाया। और प्रारंभ में अजमेर एक छोटा सा छोटा सा गांव टाइप का था, उसे अपना इन्होंने केंद्र बना लिया। लेकिन ये सूफी संत थे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती साहब, और इन्होंने जब अपना अजमेर को केंद्र बनाया और भारत में बहुत ढेर सारे लोग अपनी उम्मीदों को लेके इनके पास जाते हैं। बहुत ढेर सारे लोग आज वर्तमान में देखोगे जियारत करने के लिए जाते हैं, दरगाह पर हजरत करने के लिए, है ना, वहां पर जाते हैं, अपनी मन्नतों को मांगते हैं। जरूरी नहीं वर्तमान में केवल मुस्लिम लोग जाते हों, अनेक हिंदू समुदाय के, अन्य समुदाय के लोग भी वहां पर जाते हैं, विदेशों से बहुत ढेर सारे लोग वहां पर आते हैं। तो यहाँ पर क्या किया, जो सूफी संत जहां पर बसे वहां पर क्या होता है, वहां पर नगरों का विकास होता है। जैसे अब यहाँ अजमेर में बस गए, प्रारंभ में छोटा सा एक कस्बा टाइप का, छोटा सा गांव टाइप का था, लेकिन बहुत ढेर सारे लोग अपनी उम्मीदें लेके जाएंगे तो यहाँ पर दूर दूर से आ रहे हैं तो उनके लिए वहां पर खाने पीने की दुकानें लग जाएंगी, है ना, खाने पीने की। अब काफी दूर से आए हो तो वहां पर सराय, सरायों का भी निर्माण होगा, होटलों का निर्माण होगा, होटलों का निर्माण होगा, वहाँ आस्था से संबंधित दुकानें लगेंगी, जो आस्था वाली चीजें होती हैं, है ना, आस्था वाली चीजें होती हैं। बहुत ढेर सारे यहाँ पर क्या होंगे, यातायात का साधन विकसित हो जाएंगे, तो वो क्या हो जाएगा, एक नगर के रूप में। इसी प्रकार से निजामुद्दीन औलिया साहब, कौन? औलिया साहब। तो औलिया साहब की दरगाह कहाँ पर है? औलिया साहब ने अपना केंद्र किसको बनाया था? दिल्ली को बनाया औलिया साहब ने। तो दिल्ली भी आप देखोगे निजामुद्दीन औलिया साहब की दरगाह पर बहुत ढेर सारे लोग जाते हैं कि नहीं जाते हैं? इसी तरह से शेख सलीम चिश्ती साहब ने, शेख सलीम चिश्ती साहब ने क्या किया, अपना जो केंद्र बनाया था वो फतेहपुर सीकरी को बनाया। और फतेहपुर सीकरी में भी अकबर क्या करता था, अकबर ने उनकी मजार का निर्माण कराया और वहां पर अकबर खुद उनके यहाँ पर जाता था। अब सोचो राजा जिस दरगाह पर जाता हो तो वहां पर क्या हाल रहा होगा। अकबर ने उनकी दरगाह का निर्माण कराया। कहते हैं कि अकबर को जब कोई पुत्र नहीं हुआ था तो वहां पर उसने जियारत कर उनके यहाँ पर जाता था, मन्नत मांगता था, है ना, और उन्हीं के आशीर्वाद से सलीम का जन्म हुआ, जिसे इतिहास बाद में जहांगीर के नाम से जानता है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, नगरीकरण को इन्होंने बढ़ावा दिया, इन्होंने योग को बढ़ावा दिया, इन्होंने भाषा साहित्य को बढ़ावा दिया, और इन्होंने किस पर जोर दिया, इन्होंने कर्मकांड की जगह, तो भी कर्मकांड जो है ना, कर्मकांडों की जगह इन्होंने मानवता की, ह्यूमनिटी को जोर दिया। मानवता कि भाई सबसे बढ़ के क्या है, मानव सेवा है। मानव सेवा से बढ़ के विश्व में कोई चीज नहीं। अगर जरूरतमंद के आप काम रहे हो तो इससे अच्छी बात कुछ नहीं हो। किसी भी जरूरतमंद की आप क्या करें, मदद करें। और ये किसका सिद्धांत है, ये सूफियों का सिद्धांत, ठीक है ना। तो इन्होंने मानवता को जोर दिया और इन्होंने सबसे ज्यादा जो जोर दिया है वो प्रेम को बढ़ावा दिया। इन्होंने कहा प्रेम, आपने नाम सुना होगा, सूफी एक शब्दावलिया है फना।
फना, फना का मतलब क्या है? फना का मतलब है किसी के इश्क में पागल हो जाना, किसी इश्क में बेवल हो जाना। जैसे मीरा भगवान कृष्ण के लिए पागल थी, सूरदास भगवान कृष्ण के लिए पागल थे, तुलसीदास भगवान राम के लिए पागल हो गए। इसी तरह से यहाँ पर जो सूफी संत थे वो अपने अल्लाह के लिए थे और उदारवादी व्याख्याएं लोग कर रहे हैं इस्लाम। तो यहाँ पर इन्होंने प्रेम को बढ़ावा दे रहे हैं, मानवता को बढ़ावा दे रहे हैं और ये दया की बात करते हैं, है ना, कि दया है, प्रेम है, मानवता है, इन सारे तत्वों को ये क्या कर रहे हैं, बढ़ावा दे रहे हैं। कहानी समझे? और यही सारे जो योगदान है वो किसके योगदान है? सूफियों का योगदान, सूफियों का योगदान है। और इसको अब आपने ये टर्म पढ़े, अब इन टर्मों को आप क्या करोगे यहाँ पर, जैसे अब आपने समझ लिया इस प्रश्न को, अब इस प्रश्न को आप लिखोगे कैसे, इनका योगदान, कंट्रीब्यूशन इनका क्या है, योगदान के वो कौन से कारक हैं जो सामने निकल के आते हैं, कौन से कारक हैं जो सामने निकल के आते हैं। तो अब आप कहोगे सूफियों ने, है ना, सूफियों ने, है ना, अनेक तरह से, अनेक तरह से भारतीय समाज एवं विश्व को कंट्रीब्यूशन दिया है अपनी नई शिक्षाओं के माध्यम से, अपनी उदारवादी शिक्षाओं के माध्यम। जैसे क्या लिखोगे, हिंद इस्लाम संस्कृति का विकास हुआ, इससे हिंदू और इस्लाम, हिंदू और मुस्लिम लोग एक साथ आए और आपस में सुलह कुल के माध्यम से, भाईचारे के माध्यम से एक स्थान पर रहते हैं, है ना। और इससे क्या हुआ, दोनों ने एक दूसरे के धर्मों की चीजों को सीखने का प्रयास किया। इन्होंने समाज की व्याप्त बुराई बुराइयों का क्या किया, इन्होंने विरोध किया, है ना। और इन्होंने शरीयत की, इस्लाम की उदारवादी व्याख्या की और इन्होंने जो इस्लाम में जो कट्टरता आ गई थी मोहम्मद साहब की मृत्यु के बाद से, उस कट्टरता का इन्होंने विरोध, इन्होंने कर्मकांडों का विरोध किया और इन्होंने क्या किया, नगरीकरण को बढ़ावा दिया। ये पॉइंट लिखेंगे आप, है ना, दो चार नगर आप लिख देंगे, जैसे अभी हमने बताया अजमेर है, दिल्ली है, है ना, फतेहपुर सीकरी है। उसके बाद आपने जैसे बाबा फरीद का नाम सुना होगा, बाबा फरीद बलबन के दामाद थे और उन्होंने अपना केंद्र पश्चिम वाले क्षेत्र को बनाया, पंजाब पाकिस्तान वाले क्षेत्र, है ना। और इनकी जो उदारवादी इतनी बेहतरीन व्याख्याएं की इन्होंने कि आपको पता होगा कि बाबा फरीद के जो उपदेश हैं वो सिखों के पवित्र ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहिब में लिखे गए। कितनी बड़ी बात है कि एक धर्म के उपदेशों को दूसरा धर्म मान्यता दे रहा है, अपने पवित्र धार्मिक ग्रंथ में मान्यता दे रहा है, तो कितनी बड़ी बात है। और इन्हीं सूफियों के प्रभाव से आकर के एक पॉइंट और आप मेंशन कर सकते हो, इन्हीं सूफियों के प्रभाव से, प्रभाव में आकर के नानक, नानक ने क्या किया, अपने आप को पूरी तरह से एक नए धर्म के लिए समर्पित कर दिया, मानवता की सेवा के लिए समर्पित कर दिया। आपने नाम सुना होगा, जैसे लंगर व्यवस्था, जो हमारे सिख भाई हैं, जो हमारे जो गुरुद्वारे हैं भारत में, चाहे विश्व में कहीं भी गुरुद्वारे हों, जब भी समाज पर किसी प्रकार की मुसीबत आती है, जब भी समाज में कोई आपदा आती है, जब जब लोग संकट में आते हैं, तब तब गुरुद्वारे और सिख संप्रदाय के लोग, हालांकि सभी लोग है ना मदद करने का जिस लेवल पे करते हैं करते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा नाम निकल के आता है किसका? गुरुद्वारों का। तो ये जो परंपरा निकल के आई वो कहाँ से निकल के आई, इन पर प्रभाव किसका पड़ा? का प्रभाव पड़ा। एक प्रभाव यहाँ पर और आप देखोगे, यही जो सूफी आंदोलन थे, यही वो सूफी आंदोलन थे जिनका प्रभाव भारत के भारतीय भारतीय जो हिंदू संप्रदाय था, भारतीय जो हिंदू समाज था, समाज जो था, इस पर प्रभाव पड़ा, हिंदू समाज पर प्रभाव पड़ा और इसी में से निकल के भक्ति आंदोलन का उदय हुआ। ये लोग भी क्या हुए, भारतीय समाज के लोग भी प्रेरित हुए और इन्होंने भी अपने समाज के अंदर, अपने समाज के अंदर है ना जो व्याप्त बुराइयां थी उन बुराइयों को इन्होंने दूर करने का प्रयास किया और इन्होंने क्या किया, भक्ति आंदोलन की शुरुआत। ये भी किसकी देन है, इस पर प्रभाव किसका पड़ता है, इस पर सूफियों का प्रभाव। कहानी समझ गए? तो ये ढेर सारी कंट्रीब्यूशन है। आठ नंबर का प्रश्न क्या जो पूछा है उसको सिस्टमेटिक ढंग से आप क्या करेंगे, सीक्वेंस वाइज सीक्वेंस लिखते जाएंगे। और मैं दावा करता हूं और वादा करता हूं इस बात का कि आप बहुत अच्छी कंडीशन, कहानी समझ पा रहे हैं, ठीक। आप यहाँ पर इसके देख भी सकते हैं, सूफियों का योगदान है ना, समाज के उत्पीड़न यानी गरीब वर्गों के बीच में योगदान दिया, आम लोगों की समस्याओं को इन्होंने किया, कर्मकांडों को विरोध किया है ना, हिंदू लोगों ने प्रभावित होकर है ना सूफियों की मजारों पर जा रहे हैं। हमने कहा हिंद इस्लाम संस्कृति का यहाँ विकास हो रहा है। हमने कहा मुसलमानों में धार्मिक भेदभाव और छुआछूत को त्याग कर भाईचारा का वृद्धि, आप यहाँ देखोगे है ना। उसके बाद आप देखोगे है ना हिंदुओं के वेदांगों में परिवर्तन करते हैं, बहुत ढेर सारे जो हिंदू जो लोग थे वो भी इससे प्रभावित होते हैं। फिर हमने कहा यहाँ पर अमीर खुसरो ने हिंदवी उर्दू शैली का यहाँ विकास करते हैं। उसके बाद यहाँ पर क्या अनेक है ना, यहाँ पर भारतीय समाज में कई वर्गों के लोग थे, इनमें भी उन्होंने योगदान दिया ना। समाज की जो संरचनाएं हैं, बाधाएं हैं, उनको भी उन्होंने उदारवादी दृष्टि, सारी चीजों पर यहाँ है ना अनेक भारतीय संतों पर प्रभाव पड़ा, कबीर, नानक, दादू है ना, ये सारे प्रभाव किस पर देखने को मिलते हैं, भारतीयों पर। और इतना हमने जो बताया आपको नगरीकरण के बारे में, ठीक, ये सारी चीजें जो कहाँ से हैं, वो हैं सूफी के कंट्रीब्यूशन। पूछा है आठ नंबर में सूफी आंदोलनों के क्या योगदान है या उनका प्रभाव, एक बात है, इस प्रश्न करेंगे। उसके बाद प्रश्न आता है एक दूसरा, विजयनगर में प्रशासन व्यवस्था, ये भी प्रश्न आठ नंबर का है। ये प्रश्न कितने नंबर का है भाई साहब, आठ नंबर का प्रश्न। और आठ नंबर का प्रश्न का मतलब है सौ शब्द, हंड्रेड वर्ड यहाँ पर, सौ शब्दों में ये प्रश्न है। इस बात को तो बात की जा रही है विजयनगर, और विजयनगर किस काल का है आप यहाँ पर इस मैप में देखोगे कि मध्यकालीन भारत में एक साम्राज्य आया था दक्षिण भारत में, हिंदू शाही राजवंश, ठीक है ना। और इस राजवंश की स्थापना उस टाइम हुई जब उत्तर भारत में, यहाँ नॉर्थ इंडिया, नॉर्थ इंडिया में, यहाँ पर नॉर्थ इंडिया में यहाँ पर कौन सा शासन था? तुगलक वंश। तुगलक वंश यहाँ पर था। तुगलक वंश में एक राजा था, योग्य राजा था, लेकिन उसका भाग्य ने साथ नहीं दिया और वो राजा था मोहम्मद बिन तुगलक, एमबीटी, मोहम्मद बिन तुगलक यहाँ का राजा था। और इसी के समय दो भाई थे, नाम था हरिहर, हरिहर और बुक्का। हरिहर और बुक्का ने इस विजयनगर साम्राज्य की क्या की थी? इस विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की। और इस विजयनगर साम्राज्य में आपको पता होगा कि लगभग चार वंश आए, जैसे संगम वंश का नाम सुना होगा आपने, संगम के बाद आपने सालुव वंश का नाम सुना होगा, सालुव के बाद आपने तुलुव वंश का नाम सुना होगा, और तुलुव वंश के बाद आपने आरविडु, आरविडु ये लिखना नहीं है, ये मैं समझ के लिए बता रहा हूं कि शायद आपने अगर नहीं पढ़ा हो और यहाँ महत्वपूर्ण टॉपिक है, हर वर्ष प्रश्न आते हैं। तो यहाँ पर विजयनगर साम्राज्य था, मोहम्मद बिन तुगलक के समय स्थापना हुई थी, है ना, जहाँ पर लगभग चार राजवंश देखे जाते हैं और बन्नी हट्टी का एक युद्ध होता है। इस युद्ध के समय ये विजयनगर पूरी तरह से हट, ठीक है ना, नस्तो नाबूद कर दिए जाते हैं। और वर्तमान में इसके अभिलेख, सॉरी, जानकारी कहाँ से मिली है? कर्नाटक के हम्पी शहर से मिली। तो ये बेसिक चीजें थी जो आपको नहीं लिखना है। यहाँ पर पूछा क्या है? प्रशासन। तो भाई इतना बड़े यहाँ पर राजवंश आ रहे हैं, इतना दक्षिण भारत में राजा है ना, कृष्णदेव राय जैसे राजा हो रहे हैं, इनके दरबार में अष्टदिग्गज जैसे व्यक्ति निवास कर रहे हैं, तो भाई कुछ तो विशेषता होगी ना इस प्रशासन की। एक बार प्रश्न पूछा था प्रांतीय प्रशासन की चर्चा करो चार नंबर में, तो हो सकता है इस बार विजयनगर के प्रशासन व्यवस्था को पूरा ही पूछ ले। तो इसके एक स्ट्रक्चर को, किसी भी कालखंड का हो प्रशासन, भाई साहब बस इस बात को याद रखना कि जो प्रशासन होता है ना, प्रशासन का एक ढांचा होता है। प्रशासन है ना, इसका एक संरचना, एक स्ट्रक्चर, ढांचा होता है। वो ढांचा क्या है? अगर आप वर्तमान की बात करो, अगर आप वर्तमान की बात करोगे, हम ये वर्तमान की बात कर रहे हैं, या हम किसकी बात कर रहे हैं? प्रेजेंट की, वर्तमान की बात कर रहे हैं। वर्तमान की आज हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी कौन है? केंद्र है। तो सबसे पहले क्या होता है? एक केंद्र होता है। यहाँ पर किसी भी कालखंड के अगर प्रशासन को समझना है तो इस स्ट्रक्चर को समझना। केंद्र होता है और केंद्र में होता है, वर्तमान है तो लोकतंत्र परंपराएं चल रही। केंद्र में कौन होता है? पीएम होता है। प्राचीन काल में इसे राजा और मध्यकाल में इसे मुस्लिम शासक है तो उसे सुल्तान।
अब भाई राजा उतने बड़े राजवंश में शासन तो करेगा नहीं अकेला, इसके लिए क्या होनी चाहिए? अब प्रधानमंत्री शासन कर रहा है तो भाई प्रधानमंत्री की मदद के लिए आप क्या देखते हो वर्तमान में? एक मंत्रिपरिषद होती है कि नहीं होती? मंत्रिपरिषद होती है। तो चाहे प्राचीन काल हो, चाहे मध्यकाल हो, चाहे आधुनिक काल हो, सबके पास एक परिषद हुआ करती थी। फिर केंद्र का विभाजन आप देखोगे, इनके पास अनेक अधिकारी होते थे, अनेक अधिकारी भी हो। फिर उसके बाद आज देखोगे वर्तमान केंद्र, केंद्र का विभाजन किस का है? प्रांतों में। केंद्र का विभाजन किसमें? प्रांतों में। और प्रांतों में दो तरह की व्यवस्था, एक तो सीएम होगा और एक केंद्र अपना व्यक्ति चुनेगा जिसे राज्यपाल कहते हैं। तो प्राचीन भारत में भी देखोगे गवर्नरों की नियुक्ति होती थी। जैसे जब चंद्रगुप्त मौर्य मगध में शासन कर रहा था, उस टाइम उज्जैनी का गवर्नर कौन था? उसका बेटा बिंदुसार था। और जब बिंदुसार राजा बना तो उज्जैनी का गवर्नर कौन था? अशोक था। तो प्रांतों में गवर्नरों की नियुक्ति की जाती थी और योग्य व्यक्ति, समझते चलना, वर्तमान में केंद्र और प्रांत है, 28 भारत में प्रांत हैं, 8 यूनियन टेरिटरी। अब प्रांतों का विभाजन कहीं कहीं संभाग, कहीं कहीं मंडल। तो वर्तमान में मंडल है। उसके बाद आप जानते हो मंडलों का विभाजन किसमें होता है? जिले में होता है। फिर आप देखोगे तहसीलें हैं, ठीक है ना, परगने हैं, सबसे नीचे क्या होता है? गांव होता है। क्यों? क्योंकि ये संरचना वर्तमान में देखने को मिलेगी जहां का प्रमुख कौन होता है? ग्राम प्रधान होता है, ग्राम समाज समितियां होती है वहां पर। ये संरचना वर्तमान की, अगर ये संरचना आपको याद है तो सेम यही स्ट्रक्चर कहां पर होगा? यही स्ट्रक्चर चाहे प्राचीन भारत में हो और चाहे मध्यकालीन भारत में हो। अब नाम बदल जाएंगे, केवल किरदार वही, किरदार उनके काम वही रहेंगे, लेकिन कहने का नाम बदल जाएगा कि वर्तमान में प्रधानमंत्री है तो यहां पर केंद्र होगा, केंद्र में कौन होगा? राजा होगा, ठीक है ना। तो यहां पर जो परंपरा है इस तरह की होगी, केंद्र है, केंद्र के बाद प्रांत है, प्रांत के बाद यहां पर क्या है? प्रांत के बाद आप देखोगे यहां पर मंडल है, और मंडल के बाद यहाँ पर बहुत ढेर सारे ग्राम समूह आते हैं। सबसे नीची यूनिट हम गांव को देखें, सबसे छोटी, क्योंकि यहाँ पर जो बात की जा रही है यहाँ अधिकारियों को नियुक्त करते हैं। प्रांत है, केंद्र, प्रांत और गांव, हम दो तरह से देखेंगे, केंद्र, प्रांत और गांव को देखेंगे। यहाँ पर क्यों केंद्र, प्रांत और गांव को देखेंगे? इनका जो प्रशासन है, इनका जो प्रशासन है तो सबसे पहले क्या होगा? केंद्र होगा। तो केंद्र में क्या करोगे? इसमें कौन होगा प्रमुख? राजा था। और राजा की सलाह के लिए यहां पर क्या है? मंत्री परिषद है। और इनके साथ यहां पर कौन होंगे? अनेक अधिकारी होंगे, अनेक अधिकारी होंगे, प्रशासन होगा।
अनेक अधिकारी, अनेक प्रशासन के बहुत ढेर सारे अधिकारी यहाँ पर होंगे। जो राजा होगा वो वंशानुगत होगा। राजा कैसा होगा? राजा है वंशानुगत, हेरिडिटी वंशानुगत है। लेकिन राज्य का स्वरूप कैसा होगा वो बाद में हम बताएंगे, कल्याणकारी होगा। राजा वंशानुगत है, निरंकुश है, लेकिन वो कल्याणकारी, जनता के जो समस्याएं उनको ध्यान में रख के वो कार्य करता है, ठीक है ना। तो केंद्र हो गया। केंद्र का विभाजन यहाँ पर किसमें किया जाता था? यहाँ पर फिर दूसरे नंबर पर क्या आएंगे? यहाँ पर दूसरे नंबर पर यहाँ पर क्या आएंगे? प्रांत आएंगे। और प्रांतों में अगर आप बात करेंगे यहाँ पर, जो प्रांतों की अगर आप बात करेंगे यहाँ पर, है ना, तो इन प्रांतों को आप देखेंगे, है ना, मंडल, यहाँ पर किस नाम से? मंडल के नाम से प्रांतों को जानते थे विजयनगर साम्राज्य में। और यहाँ पर दो परंपराएं आपने देखी होगी, एक परंपरा देखी होगी आयंगर प्रणाली, कौन सी? आयंगर प्रणाली देखी होगी, और एक आपने नायंगर प्रणाली देखी होगी, है ना। एक आयंगर प्रणाली, एक आयंगर प्रणाली, एक नायंगर प्रणाली थी यहाँ पर, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या है, ये जो मंडल है यहाँ पर नायंगर प्रणाली है, नायंगर प्रणाली। यहाँ पर कौन सी परंपरा थी? नायंगर प्रणाली थी, ठीक है ना, नायंगर प्रणाली थी। और नायंगर प्रणाली में यहाँ पर किसको नियुक्त किया जाता था? इनको, ये सामंत टाइप में होते थे। ये क्या होते थे? ये फ्यूडल यानी सामंत टाइप में होते। सामंत किसे कहा जाता है? सामंत जो थे, जैसे राजा के अधीन कुछ अधिकारी हैं, राजा के विश्वसनीय हैं, और राजा क्या करेगा, उन्हें अपने कार्य क्षेत्र में डिप्लॉय कर देगा, नियुक्त कर देगा। अब इन सामंतों का कार्य क्या होगा? कानून प्रशासन देखना, उस अपने प्रांत में कानून प्रशासन देखोगे, ठीक है ना, विकास का काम करोगे आप, डेवलपमेंट का। आप वहां से क्या करोगे? आप वहां से टैक्स वसूल करोगे। आप वहां पर कानून प्रशासन में वही शांति व्यवस्था, शांति व्यवस्था देखोगे। और ये क्या होते थे? नायंगर, सामंत मतलब नायंगर, ठीक है ना। ये परंपरा थी यहाँ पर, टैक्स वसूलना, विकास करना, कानून प्रशासन। और अगर इनकी पूरी जिम्मेदारी उस कार्य क्षेत्र में होती थी कि अगर इनको यहाँ पर विजयनगर के किसी भी पार्ट में इनको नियुक्त किया है और उस क्षेत्र की पूरी सुरक्षा की जिम्मेदारी इन्हीं की थी, अगर वहां पर कोई चोरी हो रही है, कोई भी गलत कार्य हो रहा है, तो उसके जिम्मेदार कौन होंगे? ये नायंगर होंगे। और यही चार नंबर में पूछा था कि प्रांतीय प्रशासन क्यों फेमस है? नायंगरों की वजह, ठीक है। उसके बाद हमने देखा जिले, नाडु, है ना, उसके बाद बलनाडु, ग्राम समूह, कोट्टम, है ना। तो उसके बाद सबसे नीचे क्या आता है? गांव। और गांव में कौन होता है? ठीक है ना, यहाँ पर गांव, गांव को ग्राम समूह, ठीक है ना। और उसके बाद यहाँ पर हम देखेंगे किसको? हम देखेंगे ग्राम प्रशासन। तो ग्राम प्रशासन में कौन होते थे? आयंगरों के लोग, आयंगर, आयंगर प्रणाली यहाँ पर मौजूद होती, आयंगर प्रणाली।
आयंगर प्रणाली होती थी। और इस आयंगर प्रणाली में जो नियुक्त किए जाते थे आयंगर लोग, और इसमें लगभग इनकी संख्या बारह होती है। इनकी इनकी संख्या कितनी थी? इनकी संख्या है बारह। कहानी समझ, इनकी संख्या बारह है। और ये पद जो होते थे ना, ये आयंगरों के जो पद होते थे, ये पद वंशानुगत होते थे। चाहे ये अपने पद को गिरवी रख दें, चाहे इसको बेच दें, चाहे इसको पट्टे पे दे दें, इनको पूरा अधिकार था अपने पद का, चाहे बेच दें, गिरवी रख दें, पट्टे पे दे दें। और यहाँ पर इनकी भी जिम्मेदारी वही थी गांव लेवल पर सुरक्षा का विकास, उसके प्रशासनिक कार्य, ठीक है ना, प्रशासनिक जो इनकी रेस्पॉन्सिबिलिटी थी वो। और गांव क्षेत्र में भी अगर कोई गलत कार्य हो रहा है तो उसकी जिम्मेदारी किसकी होगी? इन्हीं आयंगरों की होगी। तो सबसे महत्वपूर्ण चीज है विजयनगर में आयंगर और नायंगर व्यवस्था से प्रश्न बनना। और पूरा प्रशासन तो एक कॉमन ही है, लेकिन यहाँ पर दो चीजें देखने को मिलती हैं। एक तो केंद्रीय शासन प्रणाली देखने को मिलती है, उसके साथ यहाँ पर सामंतीय प्रणाली देखने को मिलती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक सामंती प्रणाली है, केंद्रीय प्रणाली है, नायंगर व्यवस्था है, आयंगर व्यवस्था है, और ग्रामीण स्तर पर भी यहाँ पर क्या है, ढेर सारी संरचना है। तो हमने जो आपको बताया, अब इसका देख लो यहाँ पर प्रशासन, हमने आपको एक स्ट्रक्चर बताया था। कैसा स्ट्रक्चर बताया था हमने? ये स्ट्रक्चर बताया था कि प्रारूप कैसा होना चाहिए। तो सबसे पहले हमने क्या कहा था, केंद्र की हमने बात की। केंद्र में कौन होता है? राजा होता है। और राजा भाई साहब सभी शक्तियों का क्या होता था? राजा सभी शक्तियों का केंद्र बिंदु होता था। और इसकी सलाह के लिए एक मंत्रिपरिषद होती थी। और केंद्र का विभाजन यहाँ पर प्रांतों में किया जाता था, छोटे-छोटे। और इन प्रांतों की दृष्टि इस कैसे दैनिक दृष्टिकोण से ध्यान में रखकर किया जाता था। और प्रांतों को मंडल कहा जाता था, बता चुके हैं। और प्रांतों का विभाजन वर्तमान में जिले के रूप में किया जाता है। तो जिले को उस टाइम कोट्टम, नाडु, वलनाडु, है ना, सॉरी वलनाडु कहा जाता था। और इन जिलों का विभाजन जैसे वर्तमान में परगने हैं उनमें किया जाता था। और सबसे छोटी इकाई कौन सी होती थी? यही स्ट्रक्चर हमने कहा, केंद्र है, प्रांत है और जिले हैं यहाँ पर, उसके बाद यानी जो परगने हैं, और उसके बाद ग्राम समूह। इसके बाद हमने दो व्यवस्थाएं बताई। एक नायंगर व्यवस्था जो थी प्रांतीय व्यवस्था थी, है ना, और इनको क्या, ये सामंत प्रकार के थे और इनको वेतन नहीं दिया जाता था, इनको खर्चे के लिए भूमि दी जाती थी, भूखंड। और जिस भूमि को दिया जाता था उस भूमि को अमरम भूमि, है ना, उस भूमि को अमरम भूमि कहा जाता था, ठीक है ना। और इस कारण से इन्हें अमरम नायक कहा जाता था, ठीक है ना। इसके बाद हमने कहा कि भाई यहाँ पर देखो, है ना, अमर नायक कहा जाता था, अमरम भूमि दी जाती थी, है ना, सारी चीजें। अगर चोरी भी हो रही है, लूट की कोई घटना हो रही तो इन्हीं को क्षतिपूर्ति करनी पड़ती थी, हम बता चुके हैं आपको।
विजयनगर ये ग्रामीण प्रशासन में आयंगर व्यवस्था थी, गांव में स्वतंत्र इकाई थी, बारह लोग अधिकारी होते थे, है ना, और इन्हें आयंगर कहा जाता था और इनके वंशानुगत होते थे, पदों को बेच सकते, गिरवी रख से वेतन के बदले इन्हें भी भूमि मिलती थी, है ना। इनका भी शांति सुरक्षा बनाए रखना इनका महत्वपूर्ण काम था। तो इस तरह से भाई साहब आपने क्या पढ़ा, आपने आठ नंबर का एक प्रश्न को किस तरह से सिस्टमेटिक ढंग से हम करेंगे, उस प्र, इस परंपरा को आपने पढ़ा, ठीक है ना। हमने कहा आपसे कि इस तरह से सबसे पहले आप केंद्र की बात करेंगे, उसके बाद हमने कहा आप प्रांत की बात करेंगे, उसके बाद हमने कहा आप जिले की बात करेंगे, और जिले के बाद आप परगने की बात करेंगे, और परगने के बाद आप बात करेंगे। गांव में आप आयंगर व्यवस्था की बात करेंगे, और यहाँ पर प्रांतों में आप नायंगर व्यवस्था की बात करेंगे, और यहाँ पर अन्य अधिकारी हुआ करते थे, ठीक है ना। और केंद्र में कौन होता था, राजा होता था, ठीक है ना। इस तरह से अब प्रश्न एक और बनता है कि भाई प्रश्न ये था कि अकबर की धार्मिक नीति की चर्चा कीजिए। अकबर मुगल काल का एक महान शासक था और इसकी धार्मिक नीति की बात की जा रही है। तो आपको ये बात पता होनी चाहिए कि भाई अकबर ने धार्मिक नीति चलाई। इतिहास जो है अलग से थोड़ा सा, जब मैंने कल के लेक्चर में मैंने पिछले वीडियो में बात की, इतिहास है, इतिहास या विश्व में कोई भी अगर घटना घटित हो रही है, कोई भी अगर घटना, कोई भी इंसिडेंट हो रहा है, उस घटना के पीछे कोई कारण रहा होगा, कोई कारण रहा होगा, और उस कारण को ध्यान में रखकर कि क्या किए जाते हैं, कार्य किए जाते हैं। तो अकबर अगर धार्मिक नीति से उदार था, अकबर की धार्मिक नीति अगर हम देखेंगे कि अकबर ने जो धार्मिक नीति चलाई तो वो क्या है, इसका अकबर का एक कार्य है। धार्मिक नीति क्या है, धार्मिक नीति अकबर का एक कार्य है। तो इसके पीछे कोई वजह रही होगी। तो अगर वजह आपने समझ ली, अगर आपने वजह समझ ली अकबर के उदार होने की, तो आप समझ जाओगे। तो यहां पर हमने किसकी बात की कि जो अकबर है, प्रश्न हमारा है अकबर, अकबर की धार्मिक नीति, अकबर की धार्मिक की चर्चा करना हमको। तो पहले आप ये समझें कि जो अकबर है इसका जो जन्म हुआ था वीर साल अमरकोट के राजा, अमरकोट के राजा वीर साल के यहाँ, अमरकोट के राजा वीर साल के यहाँ। और राजा कौन है ये अमरकोट के राजा? ये है हिंदू राजा, एक ये हिंदू राजा हैं और इसका यही पालन पोषण भी हो रहा है। पालन पोषण कहाँ हो रहा है इसका? पालन पोषण, पालन पोषण भी कहाँ पर हो रहा है इसका?
यही हिंदू परिवार में हो रहा है। और इस्लाम की अपेक्षा जो हिंदू परिवार होते हैं वो थोड़ा उदार होते हैं। कैसे होते हैं? उदार। तो यहाँ पर ये क्या था? उदार चीजें ये सीख रहा है, उदारवादी यहाँ पर ये क्या इसके अंदर विचार आ रहे हैं। और जो बचपन की बच्चे की शिक्षा होती है वो बुढ़ापे तक काम देती है। तो इसीलिए तो लोग कहते हैं कि अपने बच्चों को छोट अच्छी शिक्षा दो ताकि वो बुढ़ापे तक काम दे, ठीक है ना। और छोटे-छोटे बच्चों को अगर आप, है ना, बोर्डिंग स्कूल में डाल दोगे तो उन्हें मम्मी पापा का वही नहीं समझ में आएगा, वो तो सिर्फ मेहमान की तरह आएंगे चले जाएंगे। और जब माँ बाप बुजुर्ग होते हैं तो फिर क्या वो देखते हैं, अकेले रहने की उनको आदत है। जब बड़े होंगे, जवान होंगे, तब उन्हें प्राइवेसी चाहिए, उन्हें सिर्फ, है ना, न्यूक्लियर फैमिली चाहिए। ऐसे में फिर वो मम्मी पापा उनके लिए बोझ बनते हैं और वो क्या कर देते हैं, उन्हें वृद्धाश्रम की यहाँ पर कल्पना करते हैं कि चलो इनको छोड़ दो वृद्धावस्था में। क्यों? क्योंकि बचपन में आपने उन्हें बोर्डिंग स्कूल में छोड़ दिया, अब वो क्या करेंगे, आपको बचपन का बदला लेके। तो यहाँ पर क्या है, अकबर यहाँ पर देखोगे, यहाँ पर उदार दृष्टिकोण सीख रहा है। यहाँ पर पालन पोषण हिंदू परिवार में हो रहा है, इसलिए अकबर उदार था। और अकबर की जो माँ थी, अकबर की जो माँ थी वो एक सूफी की पुत्री थी, सूफी संत की एक की पुत्री थी। अकबर उदार क्यों था? दो प्रश्न मैं एक साथ समझा दे रहा हूं। अकबर <coughs> सॉरी, अकबर धार्मिक नीति की हम बात कर रहे हैं, लेकिन हम आपको एक बेहतरीन तरीके से समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि अकबर ने उदार नीति, धार्मिक नीति चलाई तो वो उसकी बात करेंगे वो कैसी थी, उदार थी। अकबर ने चलाया तो उस पर प्रभाव किसका देखेगा, वो चीज देखना, सारी चीजें एक साथ में बता दूंगा। जन्म एक हिंदू राजा के यहाँ हो रहा है, उदारवादी चीज सीख रहा है, शिक्षा ले रहा है उदारवादी शिक्षा। वहां सूफी संत की एक पुत्री थी और सूफी लोग, आपको मैं बता चुका हूं, सूफी लोग उदार होते थे, कट्टर नहीं थे सूफी लोग। ये सारी चीजें। फिर इसके बाद इसके जो मित्र थे अकबर के, वो भी अधिकतम हिंदू मित्र थे। कौन से मित्र थे? अधिकतम हिंदू मित्र थे। तो इन मित्रों का भी अकबर पर प्रभाव पड़ता है। जैसे आपने देखा होगा, आपने बीरबल का नाम सुना है, जुगलबंदी, जबरदस्त जुगलबंदी। फिर इसने जो संबंध स्थापित किए, संबंध स्थापित किए वो राजपूतों से, राजपूतों से संबंध स्थापित किए वैवाहिक, अपना विवाह भी इसने, अपना विवाह भी वैवाहिक जो संबंध स्थापित किए वो भी कहाँ किए इसने? राजपूतों से किए। इसकी पत्नी राजपूत महिला थी। तो भाई किसी का प्रभाव ससुरा पड़े ना पड़े, पत्नी का प्रभाव जरूर पड़ेगा। ऐसे में कहते हैं कि अकबर पर जो प्रभाव पड़ा, राजपूतों का भी प्रभाव पड़ा। और इन सब से प्रभावित होकर के, इन सब से उसने सीखने के बाद क्या किया इसने, सारी चीजें इसमें समाहित हो गई। और जब अकबर राजा बनता है, जब अकबर राजा बनता है तो राजा बनने के बाद कुछ वो कार्य करता है जिसे इतिहासकार उसे उसकी धार्मिक नीति से जानते हैं। अब हमारा प्रश्न आता है निकल के कि अकबर की, अकबर की धार्मिक नीति की चर्चा करें, नीति की चर्चा कीजिए, अकबर की धार्मिक नीति की चर्चा कीजिए। प्रश्न था आठ नंबर में और ये सौ शब्द हैं, ठीक है ना। तो यहां पर हमने क्या कहा, अब देखोगे क्या बताओगे, आंसर कैसे लिखोगे, आंसर लिखेंगे आप इंट्रो। पहले हम आठ नंबर का प्रश्न है तो हम सबसे पहले क्या देंगे, इंट्रो यानी परिचय देंगे। अब परिचय में क्या लिखोगे, अकबर पर, अकबर पर है ना, अकबर पर है ना, उदार नीतियों का, उदार नीतियों का प्रभाव था। अकबर यानी मुगल सल्तनत का एक महान शासक था, इस पर उदार नीतियों का क्या था, प्रभाव था, इस पर उदार नीतियों का प्रभाव था। और इस कारण से इसकी धार्मिक नीति में भी अनेक तरह के उदारात्मक तत्व मौजूद थे, ठीक है ना। जिस उदार नीति में इसने अनेक सुधारात्मक एवं अनेक नए कार्य किए, अनेक इसने सुधारात्मक एवं नए कार्य किए, एवं नए कार्य किए। तो इसने क्या क्या वो सुधारात्मक कार्य किए धार्मिक नीति में, इसने सुधारात्मक कार्य क्या किए, सुधारात्मक इसके कार्य क्या थे धार्मिक नीति में। तो आपने देखा होगा जैसे ये राजा बनता है तो फिर इस ये एक कर खत्म करता है, ये तीर्थ यात्रा, जो धार्मिक स्थल थे वहां पर तीर्थ यात्रा कर लिया जाता था, और इसने तीर्थ यात्रा कर को क्या कर दिया, समाप्त कर दिया। उसके बाद इसने क्या किया, इसने एक कर और लिया जाता था जजिया, जजिया कर को भी इसने क्या कर दिया, समाप्त कर दिया था पंद्रह सौ चौसठ में, है ना। तो यहाँ पर तीर्थ यात्रा कर समाप्त कर दिया। धार्मिक नीति उदार थी हिंदुओं के प्रति इसकी, ये क्या है, उदारवादी स्वरूप है ना, सुधारात्मक, समाज में सुधार भी कर रहा है और उदारवादी कार्य भी कर रहा है धार्मिक नीति। इसके अलावा ये क्या करता है, इसके अलावा आप देखोगे कि ये एक पंद्रह सौ पचहत्तर में इबादत खाने की स्थापना करता है। तो इसने क्या किया, इसने इबादत खाने की स्थापना की। इबादत खाना, इबादत, इबादत खाना एक ऐसा स्थल था जहां पर वह धर्म से संबंधित मुद्दों पर चर्चा करता था धर्मगुरुओं। तो इसकी इबादत की स्थापना की पंद्रह सौ पचहत्तर में इसने स्थापना की, और इसमें प्रारंभ में केवल उसने मुस्लिम धर्म गुरुओं को बुलाया, मुस्लिम गुरुओं को बुलाया इसने, और इनसे ये संतुष्ट नहीं, बिल्कुल संतुष्ट। फिर क्या करता है, इसे सभी धर्मों के लिए पंद्रह सौ अठहत्तर में से खोल देता है, सभी के लिए इसने खोल दिया, सभी धर्मों के लिए इसे ओपन कर दिया।
सभी धर्मों के लिए, सभी धर्मों के लिए इसने ओपन कर दिया इसे, सभी धर्मों के लिए इसे ओपन कर दिया। अब इसने यहाँ पर अन्य अनेक अनेक धर्मों को इसने क्या किया, अन्य अन्य धर्मों के लोगों को बुलाया। जैसे हिंदू, हिंदू धर्म में देवी पुरुषोत्तम का नाम आपने सुना होगा, देवी पुरुषोत्तम नाम सुना होगा। सिख और क्या नाम है उनका, जैसे ईसाई धर्म, ईसाई धर्म के जो गुरु थे फादर मोन्सेरात, मोन्सेरात और एक्वाविवा, एक्वाविवा को बुलाया। इसने पारसी धर्मगुरु जैसे दस्तूर, दस्तूर जी, मेहर जी, इनको बुला लिया। इसने जैन गुरुओं को बुलाया, हरिविजय सूरी, जिनचंद्र सूरी, तो जैन धर्म गुरुओं को बुलाया। अब ये सब के विचारों को समझता है, सबके विचारों को समझने का प्रयास करता है। और उसके बाद जब इसको लगता है कि न तो पूरी तरह से मुस्लिम जो धर्मगुरु सही बोल रहे हैं और ना ही ये अन्य धर्मगुरु, लेकिन हाँ सब में कुछ न कुछ कॉमन चीजें हैं और उन कॉमन चीजों को अपनाने के बाद ये एक और कार्य करता है। 1579 में एक घोषणा करता है मजहरनामा। तो इसने मजहरनामा को इसने चलाया और मजहरनामा एक इसकी पॉलिसी थी, एक इसका विचार था। और इसमें इसने क्या करने का प्रयास किया था कि देखो जो भी जब भी धर्म से संबंधित, जब भी धर्म से, जब भी धर्म से संबंधित संबंधित कोई भी वाद विवाद होगा, कोई भी वाद विवाद वाद विवाद होगा तो उस पर अंतिम निर्णय किसका होगा? अंतिम निर्णय बादशाह का होगा। मेरे प्यारे साथियों, अंतिम निर्णय बादशाह का हो गया। तो यहाँ पर जो अकबर है वो धार्मिक गुरु का सबसे प्रमुख क्या बनता है? ये धार्मिक गुरु बनता है। तो अकबर ने यहाँ पर क्या किया? मजहरनामा की घोषणा की। अब इसके बाद अकबर ने मजहरनामा भी चालू कर दिया। इसके बाद यह एक नीति और चालू करता है। 1582 ईस्वी में इसने क्या किया? इसने एक नया धर्म चलाया, कहते हैं एक विचार लेके आया, जिसे इतिहासकारों ने कहा, बदायूनी ने तो उसे एक नया धर्म कहा था, इतिहासकारों ने उसे एक नया धर्म कहा, जैसे बदायूनी ने, तो वो धर्म था दीन ए इलाही, दीन ए इलाही, ठीक है। और दीन ए इलाही इसने 1582 में चलाया और इसमें इसने कुछ मान्यताएं रखी थी, जैसे रविवार का दिन था, रविवार का इसने दिन रखा, ठीक है ना। और इसमें क्या है, जो सारी प्रॉपर्टी होगी अगर कोई व्यक्ति अपनाएगा तो वो सारी संपत्ति बादशाह के कदमों में रख देगा और बादशाह फिर उस प्रॉपर्टी को क्या करेगा, उसकी पगड़ी को क्या करेगा, उसके सर पे रखेगा। और इसमें जो अपनाने वाला जो व्यक्ति होगा वो क्या कहेगा, अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर का नारा लगाएगा। और इसमें दिन रविवार का था और इसमें किसी भी कर्मकांड जैसे कोई भी तत्व मौजूद नहीं थे। कहते हैं कि लगभग 21 से 22 लोगों ने इसे क्या किया था, अपनाया था। और उसी में एकमात्र हिंदू व्यक्ति जिसका नाम था बीरबल, ठीक है ना। तो इसने क्या किया, 1582 में इसने दीन इलाही नाम का एक धर्म चलाया, ठीक है ना। बहुत ढेर सारे लोग कहते हैं कि यह इसकी मूर्खता का परिणाम था। क्या था? यह इसकी मूर्खता का परिणाम था। लेकिन बदायूनी कहता है कि इसने एक नया धर्म चलाया, ठीक है ना। हालांकि ज्यादा पॉपुलर नहीं हुआ। बादशाह था जिसने अकबर, इसने अकबर ने अशोक की तरह कोई ज्यादा उस पर विशेष जोर दबाव नहीं डाला, उसने स्वेच्छा पर छोड़ दिया था, भाई जिसकी इच्छा है वो अपनाए, अपनाए। और लगभग 20 से 21-22 लोगों ने अपनाया था। और एक व्यक्ति कौन था, हिंदू, जिसका नाम था, नहीं समझे। और इसके बाद इसकी सिखों के प्रति भी, इसकी इसकी सिखों के प्रति भी उदार नीति थी, सिखों के प्रति भी, सिखों के प्रति भी बहुत उदार था, ये बहुत उदार था, सिखों के प्रति भी उदार था। और एक सिखों के एक गुरु थे रामदास, रामदास, और रामदास को इसने 500 बीघा जमीन दी थी, जमीन दी थी 500 बीघा। और इसी जमीन पर बाद में अमृतसर स्वर्ण मंदिर की नींव पड़ी थी। किसकी? जो अमृतसर अमृतसर स्वर्ण मंदिर है, मंदिर है, है ना, इस स्वर्ण मंदिर की क्या पड़ी थी, नींव पड़ी थी। अमृतसर स्वर्ण मंदिर, गोल्डन टेम्पल जो है। तो आप देख रहे हो, सॉरी, तो यहाँ पर अमृतसर स्वर्ण मंदिर की क्या की थी, नींव डाली थी। कहानी समझ पा रहे हैं? अब ये क्या पढ़े आपने, कुछ अकबर ने जो सुधारात्मक कार्य किए, कुछ नए कार्य किए धर्म से संबंधित, वो सारे कार्य क्या थे, अकबर की धार्मिक नीति मिल हो जाते हैं। एक बार फिर इस प्रश्न को देख लें, ठीक है ना, एक बार फिर देख लें कि अकबर पर मैंने कहा अकबर ने धार्मिक नीति चलाई थी, वो कौन सी थी? आप क्या बताओगे? अकबर एक मुगल काल का एक महान शासक था, परिचय जरूर डेढ़ लाइन का। अकबर मध्यकाल का या मुगल काल का एक महान शासक था और इसने अनेक उदार नीतियों, इस पर अनेक उदार नीतियों का प्रभाव था जो इसकी धार्मिक नीति में परिलक्षित होते हैं। और इसने अपनी इस धार्मिक नीति में अनेक सुधारात्मक और अनेक, है ना, नए कार्य किए। जैसे इसने तीर्थ यात्रा कर को समाप्त किया, इसने जजिया कर को समाप्त किया, इसने इबादत खाने की स्थापना कराई, और पहले धर्मगुरु मुस्लिम को बुलाया, बाद में अन्य धर्म के लोगों को बुलाया। सभी जो भारत में जो समुदाय थे उनसे जुड़े हुए धर्मों के लोगों को बुलाने के बाद एक निष्कर्ष पर पहुंचता है और उसके बाद ये मजहरनामा की घोषणा करता है। और इसमें भी इसने क्या कहा, धर्म से संबंधित जो भी वाद विवाद होगा उसका अंतिम डिसीजन किसका होगा, बादशाह अकबर का होगा। और इसके बाद इसने 1582 में एक धर्म चलाया दीन इलाही, जिसमें मुख्यतः रविवार का दिन डिसाइड किया और लगभग 20-21 लोगों ने इसे अपनाया था। एक हिंदू व्यक्ति था केवल, एक हिंदू व्यक्ति कौन था, बीरबल था, ठीक है ना। और ये वही धर्म है, है ना, जो इसकी मूर्खता का परिणाम कहा जाता है, इसे लिखना नहीं है लेकिन, है ना। इसके बाद ये सिखों के प्रति भी उदार था और सिखों के जो पांच, जो चौथे गुरु जी थे रामदास, उन्हें 500 बीघा इसने जमीन दी और बाद में यहीं पर अमृतसर स्वर्ण मंदिर हुई थी स्थापना। तो अभी आपने जो देखा, जो मैंने आपको बताया कि अकबर की उदार नीति, प्रश्न क्या था, अकबर की उदार नीति की चर्चा करें, चर्चा करें। तो ये जो अभी आपने पॉइंट पढ़े कि भाई इसने तीर्थ यात्रा, तीर्थ यात्रा, इसने जजिया, है ना, इनको समाप्त किया, अनेक नए काम इसने किया, उनको बताएंगे। लेकिन <coughs> लेकिन अगर प्रश्न ये बन जाए अकबर की जो धार्मिक नीति, वो उस पर उदार, अकबर की जो उदार धार्मिक नीति थी, इसके पीछे के कारण क्या थे, इसके पीछे महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण उत्तरदायी कारक, उत्तरदायी जो कारक हैं, उत्तरदायी वो कौन से कारक हैं जो इस उदार नीति को लाने के लिए जिम्मेदार थे। तब आप किसको लिखोगे, जब हमने जो इसकी पृष्ठभूमि बताई थी, भाई जो अकबर है, अकबर है, इसका जन्म कहाँ पर होता है, अकबर का जन्म कहाँ पर होता है, ठीक है ना, अकबर पर पालन पोषण कहाँ होता है, इसकी माँ कौन थी, सभी उदार लोग थे, इस मित्र हिंदू है, संबंध राजपूत, पत्नी राजपूत, ठीक है ना। इस तरह से इनका सबका क्या पड़ता है, प्रभाव पड़ता है। इस कारण से आंसर होगा इसके पीछे अकबर की जो धार्मिक नीति उदार थी, इसके पीछे महत्वपूर्ण कारक कौन से जिम्मेदार थे कि अकबर को उदार नीति लानी पड़ी, अकबर को तीर्थ यात्रा समाप्त करना पड़ा, अकबर को जजिया समाप्त करना पड़ा। समझ रहे हैं ना, ये क्या है, अकबर ने राजपूतों के साथ, सिखों के साथ उदार व्यवहार बनाए। इसके पीछे क्या कारण थे कि उसके पीछे के उत्तरदायी कारक उस परवरिश, माँ का प्रभाव, उसके दोस्तों का प्रभाव, उसका बचपना, ये फैक्टर आप वहां पर ले। दोस्त अगर आप प्रश्न समझ गए, प्रश्न अगर समझ गए तो उसे लिखना बहुत आसान है, ठीक है ना। तो आप यहां पर इसे देख भी सकते हो।
ठीक है ना। आप यहाँ पर ये देख भी सकते हो अकबर की धार्मिक नीति। अकबर एक उदार शासक था, इसने उदार धार्मिक नीति का अनुसरण किया, जिसमें इसने अनेक सुधारात्मक व कुछ नई नीतियां लागू की, जैसे तीर्थ यात्रा का समाप्त, जजिया कर का समापन किया, इबादत खाने का स्थापना फतेहपुर पंद्रह सौ अठहत्तर में धर्म लाई और सभी धर्मों के लिए इसे खोल दिया था, अनेक अनेक धर्म के लोग आए थे। और यहाँ पर इसने मजहरनामा की घोषणा की, पंद्रह सौ बयासी में एक नया धर्म दीन इलाही चलाया और सिखों के चतुर्थ गुरु रामदास को पाँच सौ बीघा इसने क्या की थी, जमीन दान दी। कहानी समझ पा रहे हैं यहाँ पर ये आप, क्लियर है। और इस तरह से आज हमने आठ नंबर के प्रश्न देखने का प्रयास किया, ठीक है। तो मेरे प्यारे साथियों, अब तक जो हमने बात की, इंडिया के दो लेक्चरों की हमने बात की, मिडवल के दो लेक्चरों की बात की, जहाँ पर हमने ये जानने का प्रयास किया किस तरह से बेहतरीन दो नंबर, चार नंबर, आठ नंबर और पंद्रह नंबर के प्रश्नों को ड्राफ्ट कर सकते हो और एक सीक्वेंस, एक पैटर्न को फॉलो करते हुए जवाब दे सकते। मेरे प्यारे साथियों, हमें उम्मीद है कि आपको हमारे ये लेक्चर पसंद आएंगे। आप हमसे अगर किसी भी प्रकार की स्टडी से संबंधित आपको समस्याएं आ रही हैं तो विजिट कर सकते हैं, मिल सकते हैं। और हम यही कहना चाहेंगे कि आप अपना ख्याल रखें, अपना ख्याल रखें और अच्छे से पढ़ाई करें, ज़रूर आप सफल होंगे, कामयाब होंगे। Thank you, thank you so much.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।